एक दिन राजा मोहनदेव राय कुछ दरबारियों के साथ घूमने निकले। राजधानी के बाजारों और मंदिरों के सामने भिखारियों की भीड़ थी। उन्होंने आकर दरबारियों से पूछा तो वे बोले, महाराज, विजयनगर में भिखारियों की संख्या काफी बढ़ती जा रही है। सुनकर राजा चौंके। फिर बोले, तो क्या हमारी शासन व्यवस्था ठीक नहीं है? भला इतने लोगों को भीख क्यों मांगनी पड़ रही है? कुछ देर बाद राजा ने बाबूलाल को बुलाकर कहा, बाबूलाल, जरा पता लगाओ कि हमारे राज्य में भिखारियों की संख्या इतनी क्यों बढ़ती जा रही है। बाबूलाल बोला, महाराज, मुझे इसके लिए सात दिन की छुट्टी चाहिए। राजा ने पूछा, क्यों? बाबूलाल बोला, इसलिए महाराज कि मैं भी भीख मांगकर थोड़ी कमाई कर लूं, फिर आपके सवाल का जवाब भी ढूंढ लूंगा। सुनकर राजा हंस पड़े। बोले, ठीक है बाबूलाल, पर सात दिन के अंदर मेरे सवाल का जवाब मिलना चाहिए। एक एक करके छह दिन बीत गए। राजा को उत्सुकता थी कि भला बाबूलाल कर क्या रहा है। उन्होंने दरबारियों से पूछा तो सभी मुंह फेरकर हंसने लगे। आखिर पुरोहित ने कहा, महाराज, वाकई बाबूलाल भीख मांग रहा था, हमने खुद अपनी आंखों से देखा था। हाँ महाराज, बाबूलाल बहुत जिद्दी हो गया है। अब तो उसे राजदरबार की प्रतिष्ठा की भी परवाह नहीं है, मंत्री ने कहा। राजा को क्रोध आ गया। बोले, अच्छा तो अब बाबूलाल ने भीख मांगना भी शुरू कर दिया। राजा अपनी बात पूरी कर पाते इससे पहले भिखारियों का एक दल वहां आ गया। उनमें से आगे वाला भिखारी बोला, महाराज, अभी भीख मांगना कहाँ सीख पाए हैं? भीख मांगकर पहले तो गुजारा ही कहाँ होता है, फिर उसमें न जाने किस किस का हिस्सा। किसका हिस्सा? राजा ने पूछा। इसका उत्तर तो हम नहीं, राज्य का सबसे बड़ा भिखारी दे सकता है, जो हम सबसे भीख मांगवाता है। कौन है सबसे बड़ा भिखारी? राजा ने चिल्लाकर कहा। यह मंत्री जी बताएंगे। महाराज, यह भिखारी पता नहीं क्या उल्टा सीधा बोल रहा है, आप इसकी बात मत सुनिए, मंत्री ने आग बबूला होकर कहा। ठीक है महाराज, आप उस भिखारी की बात मत सुनिए, पर मेरी बात तो आपको माननी पड़ेगी। कहते कहते आगे खड़े बाबूलाल ने अपना फटा चोगा उतारा तो सामने बाबूलाल खड़ा था।
देखकर राजा चकराए। बाबूलाल बोला, महाराज, इतने समय से भिखारियों के बीच रहकर मैंने सबसे बड़ा भिखारी खोज लिया है। मंत्री जी बताइए कि उन्होंने उसे कहाँ छुपा दिया है, वरना तो। सुनकर मंत्री के चेहरे की हवाइयां उड़ने लगी। उसने मान लिया कि उसका दूर का रिश्तेदार रघुराज को गिरफ्तार कर लिया। देखते ही देखते राज्य से भिखारी गायब हो गए। मंत्री को कड़ी फटकार पड़ी। उसने आगे से गलत लोगों का साथ न देने की कसम खाई। हर कोई बाबूलाल की प्रशंसा कर रहा था। शिक्षा थोड़ा दिमाग लड़ाने से बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी समस्या का समाधान निकल आता है।